प्रिय मित्रों, जब हिरण्याक्ष का जब वध हो गया तो उनके परिवार वाले बहुत दुखी और शोकाकुल थे। तो हिरण्यकश्यपु ने अपने परिवार वाले को वीरोचित उपदेश सुनाया। आज वही उपदेश आपको हम बताएँगे कि हिरण्यकश्यपु का वीरोचित उपदेश क्या था जो उन्होंने अपने परिवार को सुनाया। महाराज युधिष्ठिर ने पूछा कि हे नारद, दैत्य का पुत्र होने पर भी प्रहलाद में इतनी प्रगाढ़ भक्ति किस संस्कार से उत्पन्न हो गई थी? नारद जी बोले, हे राजन, जब विष्णु भगवान ने वराह का रूप धारण कर हिरण्याक्ष को मार डाला तो उसका भाई जो है हिरण्यकश्यपु बहुत क्रोधित हुआ और उसने दैत्यों को बुलाकर कहा कि हे दैत्यों, तुम लोग जानते हो कि देवता मेरे शत्रु हैं। उन दुष्टों ने मेरे प्यारे भाई हिरण्याक्ष को विष्णु के द्वारा मरवा डाला है और विष्णु को मैं क्या कहूँ, वह क्षुद्र तो देवताओं द्वारा थोड़ी सी सेवा पाकर उनका पक्षपाती बन गया है। इसके पहले वह देवता दैत्यों को समान मानता था। अतः जहां भी विष्णु भक्तों को पाओ, उन तपस्वी साधुओं और ब्राह्मणों को मार चबाओ और उनका पूजा पाठ बंद कर उन्हें असह्य कष्ट दो। तुम लोग ऐसा करो जिससे विष्णु की पूजा पाठ का क्रम ही बंद हो जाए। अब मैं यह निश्चय करता हूं कि जब तक विष्णु को अपने शूल से उनका गला काटकर उसके गरम गरम रक्त से भाई हिरण्याक्ष का तर्पण न करूंगा, तब तक मुझे शांति नहीं मिलेगी। यह सब सुन दैत्यों के प्रधानों में द्विमूर्धन, अक्ष, शंबर, पनावह, हयग्रीव, नमुची, पाक, इल्लब, विप्रचिति और शकुनी आदि वीरों ने कहा, ठीक है ठीक है, हम लोग जाते हैं और ऐसा ही करेंगे। ऐसा कहकर वे भयंकर दैत्य विष्णु भक्तों का नाश करने चले और जैसे भी हुआ उन्होंने नगर नगर और गांव गांव में घूमकर उनके फुलवारी, बाग, खेत, महर्षियों के स्थान और मणि आदि के निकलने के स्थान नष्ट भ्रष्ट कर दिए, जिससे देवताओं में हाहाकार मच गया। हिरण्यकश्यपु अपने मृतक भाई के लिए जल दानादि क्रियाओं को करके सबको समझाना बुझाना आरंभ कर दिया। हिरण्याक्ष के कई पुत्र थे जिनके नाम हैं शकुनी, शंबर, धृष्ट, भूत, संतापक, वृक, कालनाभ, महानाभ, हरिसाक्षु और उत्कच, ये सब अपने पिता के लिए बहुत ज़्यादा शोकित थे। उनकी माता हिरण्याक्ष की स्त्री वृषभानु और माता दिति के शोक का अंत न था। हिरण्यकश्यपु ने इन सबको समझाया और कहा कि ये जो शरीर है वो नश्वर है, सबको अपने अपने कर्मों के अनुसार फल मिलता है। आत्मा जो है अजर अमर और जरा मरण से रहित है। अविद्या के आवरण से ही वह अनेक प्रकार के देह तथा सुख दुख को बनाता है, जो मन का एक भ्रम मात्र है। अंत में शरीर आदि कोई नहीं। मेरा तेरा का विचार यह सब एक विपरीत ज्ञान है जो अनेक योनियों में डालता है। इस पर एक कथा है कि उसीनर देश में सुयज्ञ नाम का एक राजा था, जो युद्ध में अपने शत्रुओं द्वारा घेर कर मार डाला गया। उसकी रानियों सहित उसका सारा परिवार छाती पीट पीट कर रोने और शोक करने लगा और जब लोग उसका शव उठाकर जलाने को ले चले तो रानियों ने उन्हें रोक दिया। इतने में सूर्यास्त हो गया। तब रात्रि में एक बालक का वेश धारण कर वहां यमराज आए और उन्होंने सबसे कहा कि तुम लोग व्यर्थ ही शोक करते हो, इसी प्रकार सबको एक दिन जाना है। मुझ बालक को तो देखो कि माता पिता से रहित होने पर भी मैं कितना निर्द्वंद विचरता रहता हूँ। बड़े आश्चर्य की बात है कि मुझसे अधिक आयु वाले तुम लोग इतने मोहित हो रहे हो। सोचना चाहिए कि जिस प्रभु ने गर्भ में रक्षा की है, यहाँ भी वही हमारी रक्षा करेगा। तब जो रक्षक है यदि वही भक्षक हो जाए तो उसकी क्या चिंता करना। जब ईश्वर रक्षा करता है तब उसे कोई नहीं मार सकता, और जिसे वह मारना चाहता है उसे महल में बंद रहने पर भी उसे कोई बचा नहीं सकता। कर्म से ही सब शरीर उत्पन्न और नष्ट होते हैं। क्या देवता क्या मनुष्य, सबके लिए एक ही नियम है।
ऊपर छज्जी पर फेंकी।
परंतु आत्मा को कर्म बंधन नहीं है। शरीर का आत्मा से कोई संबंध नहीं है, क्योंकि आत्मा की रचना पंच महाभूतों से नहीं हुई है और शरीर जो है पंचभूतों से उत्पन्न हुआ है। जैसे आग काठ में छिपा रहता है, वैसे ही शरीर में आत्मा गुप्त है। हे मूर्खों, तुम लोग जिस राजा सुयज्ञ के लिए शोक कर रहे हो वह तो यह सो रहा है। जब इसका बोलता जाने लगा होगा, तब तो उसे किसी ने नहीं देखा होगा। शरीर में प्राण ही मुख्य है और वही सबका दृष्टा आत्मा है, जिसे कोई देख नहीं सकता। वह आत्मा सोचने योग्य नहीं है, क्योंकि वह नित्य और शरीर जो है अनित्य है। शरीर का नष्ट होना स्वाभाविक है, क्योंकि यह अवश्य ही मरेगा, परंतु आत्मा नित्य है, इससे यह सर्वदा रहेगा। तुम्हारा शोक करना वृथा है। हिरण्यकश्यपु ने कहा कि जब इस प्रकार उस बालक ने कहकर सबको समझाया तो उन्होंने सुयज्ञ का यथोचित मृतक कर्म किया और चिंता रहित हो गए। अतः तुम लोग भी दूसरे को न सोचो और अपने को सोचो, क्योंकि इस संसार में न कुछ अपना है न पराया है, सब मिथ्या हठ मात्र है। यह सुनकर बहु सहित माता दिति ने हिरण्याक्ष के मारे जाने का शोक त्याग दिया और तत्व ज्ञान में अपने मन को लगाया। तो बोलिए जय श्री हरि विष्णु, जय श्री हरि विष्णु।